नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living चैनल पे और वीडियो की शुरुआत आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे तो उस बेल पे फूल भी बड़े सुंदर सुंदर आए हुए हैं। तो मुझे लगा कि और फूलों को आपको दिखाने के बजाय हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं उसी बेल के फूलों को मैं आपके साथ शेयर करूँ। और ये देखिए दोस्तों, ये मेरी Bougainvillea की बेल है और मैंने मिक्स करके लगाई हुई है ये। तो ये भी आपके पास एक आइडिया हो सकता है कि एक सिंगल कलर की ना लगाएँ, इस तरह से मिक्स करके लगाएँगे तो आपकी बेलों पे जो फूल आएँगे वो मिक्स करके आएँगे और वो देखने में भी बहुत सुंदर लगेंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये व्हाइट वाले हैं तो सारे मिक्स कर रखे हैं मैंने। और बिल्कुल ये बिल्कुल पीक टाइम चल रहा है दोस्तों। आप चाहे नर्सरी से लाके बेल को उगाएँ या आपके आस पड़ोस में लगी हुई है उसकी कटिंग काट काट के आप लगाएँ तो बहुत आसानी से आपके दो तीन महीनों में ही प्लांट अच्छे से तैयार हो जाएँगे। थोड़ा सा हार्डी होता है ये, इसकी कटिंग एकदम से आपको ग्रोथ शो नहीं कराएगी, लेकिन जब इसकी ग्रोथ आपको दिखेगी तो ये इतना हार्डी होगा कि उसको आप जहाँ मर्जी निकाल के लगाओ वहाँ बहुत आसानी से लग जाएगा वो प्लांट। तो बिल्कुल दोस्तों, आप कहते हो कि अब आने वाले टाइम में हम कौन से प्लांट लगाएँ ताकि हमारे ग्रिल को भी कवर कर लें और सुंदर भी लगें और ज़्यादा हम उस पर ध्यान भी ना दें, तब भी वो चलते रहें। तो बिल्कुल दोस्तों, ये वही प्लांट है जो आप बार बार पूछते रहते हैं। बिल्कुल कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं है, कभी कभी बेशक पानी दे देना, और ज़्यादा पानी ये दोस्तों ये बेल पसंद भी नहीं करती। तो और सूरज की रोशनी को चाहे भले ही कितने लू वाली गर्मी हो, बिल्कुल बर्दाश्त करेगी। और जैसा कि मैं देती हूँ, कभी-कभी पानी देती हूँ इसको। और दोस्तों इसकी एक खास बात ये भी है कि जितना आप कम पानी देंगे उतने ही ज़्यादा इस पे फूल खिलेंगे। तो इसका मतलब जब ये बेल स्ट्रेस में आती है तभी इस पे ज़्यादा फूल खिलते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा दोस्तों इस Bougainvillea बेल के बारे में ही है। तो इसके बारे में ऐसी जानने वाली कोई बात नहीं है, ना इस बेचारी को किसी फर्टिलाइजर की जरूरत पड़ती, ना आपको इसकी इतनी केयर करने की जरूरत पड़ती। अगर एक बार चल पड़ी तो बहुत आसानी से आपके सारे, जैसे मैंने ग्रिल एरिया को कवर किया हुआ है, तो एक तरह से आपका पर्दा भी हो जाएगा बाहर की तरफ से, और दूसरा पोल्यूशन को भी रोकेगी। और देखने में तो दोस्तों ग्रीनरी आप खुद ही देख रहे हैं कितनी सुंदर लगी हुई है, लगी हुई ग्रिल पे कितनी हरियाली फैला रही है ये। हरियाली के साथ साथ कितने सुंदर सुंदर फूल भी खिले हुए हैं इस पे, है ना।
तो बिल्कुल आप भी जहाँ भी आपको कोई भी एरिया कवर करना हो तो आप इसकी बेल को लगा दें और जैसे मैंने मिक्स और मैच करके लगा रखी है, आप बिल्कुल वैसे लगा दें इसको। और अगर नर्सरी भी नहीं आपके आसपास और इस तरह के आपके प्लांट कहीं पे भी हैं, आपके आस पड़ोस में है या कहीं आप घूमने गए हुए हैं, वहाँ से आप इसकी कटिंग ले आए, थोड़ी मज़बूत सी ब्रांच ले आए और उसकी कटिंग करके स्टेम तैयार कर स्टेम को कटिंग के लिए तैयार करके फिर आप इसके अपने आप से ही नए नए प्लांट बना सकते हैं। या जो आपके पास कलर है, उसके अलावा आपको कोई और कलर दिख जाए तो उसकी भी आप कटिंग अपने घर में आसानी से तैयार कर सकते हैं। और बिल्कुल शुरुआत में आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये कटिंग चल रही है, लेकिन आप अपने नेल से थोड़ा सा स्क्रैच करके देखेंगे तो हरी हरी लगे तो आपने बिल्कुल उसको रहने देना है, थोड़ी सी ग्रोथ इस पे थोड़ा टाइम लेके आती है। तो जल्दी से निकालना ना करें प्लांट को, थोड़ा सा वेट किया करें, कुछ प्लांट को चलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दोस्तों आज का हमारा ये टॉपिक था Bougainvillea का। तो ऑलमोस्ट मैंने सारी बातें बताई दी होंगी आपको कि धूप इसको पसंद है, किसी फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं है, पानी बिल्कुल आपने इसको कम देना है, ज्यादा पानी दोगे तो ये पसंद नहीं करती, हरी भले ही रहेगी लेकिन फूल नहीं आएँगे इतनी अच्छी। तो जितना कम आप पानी देंगे तो उतने ही ज्यादा इस पे फूल आएँगे, स्ट्रेस में आने पे ही इस पे फूल आते हैं दोस्तों ज्यादा। और ज्यादा पानी देंगे तो हरी भरी दिखाई देगी, लेकिन ज्यादा फूल लेने हैं तो कम पानी देना। तो बिल्कुल किसी केयर की जरूरत नहीं होती इसको। ये नहीं है कि आप गर्मी में बाहर गए हुए हैं मर जाएगी कुछ हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता, बिल्कुल बड़े आराम से चलेगी ये, जितनी मर्जी गर्मी हो। और बिल्कुल बारहमासी बेल है दोस्तों ये, रुक रुक के इसमें फूल आते रहते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जो मैंने कटिंग से प्लांट तैयार किए हुए हैं ताकि आपको और भी अच्छा लगे, ताकि आपको लगे कि हमारे भी ऐसे तैयार हो जाएँगे। तो ये देखिए मैंने कटिंग से ही Bougainvillea की ये प्लांट तैयार कर रखे हैं। कोई और कलर है दोस्तों, ये मेरे साथ से साथ वाले घर में लगे हुए हैं, बहुत सारी बेलें लगी हुई हैं अलग अलग रंगों की। तो वहीं से मैं कटिंग लेके आई थी और मैंने देखो ये खुद से तैयार कर रखी है। नेल पेंट लगा के ऐसे आपने इसके मॉइस्चर को लॉक कर देना है और आपकी बड़े अच्छे से कटिंग तैयार हो जाएगी। तो जिस मर्जी कलर की आप Bougainvillea की कटिंग तैयार करो। ये मैंने क्यारी में लगा रखी है ताकि वो थोड़ा सा जो ग्रिल का एरिया है कलर भी एक दूसरा और हो जाएगा, अलग सा डिफरेंट साइज को मैं यहाँ पे चढ़ा दूँगी। इसको थोड़ा सा रह रहा है ना, ये आ तो रही है वो पीछे से कर, कर लेगी वो कवर, लेकिन ये थोड़ा सा डार्क पिंक कलर है तो व्हाइट और पिंक मिक्स हो जाएँगे। और ये देखिए दोस्तों, भले ही आप इसको साइड में भी रख दें, मैंने साइड में रखी हुई है, इस, इसकी कई ब्रांचें आई हुई थी वो मैंने कट कर दी है कि ये जो मोटी सी थी ये रहने दी बस। ये देखो मैं इस पे चढ़ा दूँगी और इस पे फिर ये अच्छे से फैल जाएगी और इस पे फूल आ जाएँगे। ये देखो मैंने एक ही बस छोड़ रखी है ब्रांच, और जो थी वो काट दी ताकि एक ही ब्रांच को ज्यादा ताकत मिले और जो नई ब्रांच निकलेंगी वो और ज्यादा हेल्दी होंगी। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं।
तो मुझे तो खैर ये पौधा बहुत पसंद है Bougainvillea का। तो बस दोस्तों, आज इसके बारे में इतनी बातें थी। तो वीडियो का एंड करते हैं इन सुंदर सुंदर फूलों के साथ। तो इनोस्टिशियम का सीजन चला हुआ है और सुंदर सुंदर फूल भी आप सबके गार्डन में भी खिले हुए होंगे। तो बस दोस्तों thank you very much. Bougainvillea को जरूर लगाना अपने घर में। Take care of you and your plants.